स्टूडेंट, मैं हूं विशाल और मैं आपका स्वागत करता हूं Swami Vivekanand degree college Narayanpur Pithampur Hirapur Ambedkar Nagar की ऑनलाइन क्लासेस में। हम लोग पढ़ रहे हैं D.El.Ed 2nd Semester Mathematics और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है पूर्ण वर्ग तथा सूत्र द्वारा समीकरण का हल, ठीक, और उसके कुछ लक्षण हम लोग पढ़ेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। तो आइए देखते हैं हम लोग आज यूनिट नंबर छः का लेक्चर नंबर दो। आज हम लोग पढ़ेंगे क्या, पूर्ण वर्ग द्वारा मिश्र द्विघात समीकरण का हल। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जब भी हमें दो घात का समीकरण दिया गया होगा तो एक्स स्क्वायर का जो भी गुणांक होगा, जैसे मान लेते हैं हम लोग ए, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे ए से हम लोग क्या करेंगे, दोनों पक्षों में भाग कर देंगे, ठीक है ना। तो भाग करेंगे तो क्या मिल जाएगा यहाँ पे, एक्स स्क्वायर प्लस का मिल जाएगा बी अपान ए, एक्स प्लस का सी बाई ए मिल जाएगा, बराबर हो जाएगा कितना, जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर जो एक्स का गुणांक होगा, ठीक, जो भी चीज़ रहा होगा यहाँ पे एक्स का गुणांक, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उस यक्स के गुणांक का आधा जो होगा, ठीक है ना, उससे हम लोग क्या करेंगे, उसका वर्ग कर लेंगे और उसी को जोड़ देंगे, उसी को घटा भी देंगे, ठीक। तो दूसरा स्टेप हमारा क्या था, जो एक्स स्क्वायर का गुणांक होगा यानी कि बी बाई जो हमें मिला था यहाँ पे ए, ठीक है ना, इसका आधा यानी कि बी बाई टू ए, इसी का हम लोग वर्ग करके जोड़ भी देंगे और घटा भी देंगे, ठीक। उसके बाद क्या हो जाएगा, आपका समीकरण जो है तैयार हो जाएगा, ठीक है ना, पूर्ण वर्ग बन जाएगा। आइए हम लोग देख के करते हैं इसको। सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का वन इज इक्वल टू क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ज़ीरो लिखा हुआ है। को पूर्ण वर्ग बनाकर हल कीजिए। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए सिक्स एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ सिक्स लिखा हुआ है, तो सबसे पहला काम क्या करेंगे हम लोग, इसी से हम लोग भाग कर देंगे। जैसे हम लोग भाग करेंगे यहाँ पे, तो आप अगर चाहो एक को यहाँ पे लेके जा सकते हो राइट हैंड साइड में, अथवा ना के लेके जाओ तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर लेके चले गए तब भी कोई दिक्कत नहीं, ना लेके जाओ तब भी कोई दिक्कत नहीं। तो अब क्या करना है हम लोगों को, एक्स छः से हम लोग क्या भाग कर देना है दोनों तरफ। भाग किया हम लोगों ने, क्या मिल गया हमें, एक्स स्क्वायर माइनस का x upon six is equal to one upon six मिल जाएगा। अब क्या करना हमें, एक्स का जो गुणांक है वो कितना वन बाई सिक्स है, इसका आधा यानी कि एक बटे कितना बारह से हम लोगों को क्या करना है, जो इसका वर्ग बनाना है और एक जोड़ देना है और घटा भी देना है, या फिर कह सकते हैं कि दोनों पक्षों में इसी को जोड़ देना है। तो जब हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर हम लोग इसको जोड़ देंगे दोनों पक्षों में तो क्या हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पे पूरा पूरा समीकरण बन जाएगा। और ये अगर समीकरण बन गया तो क्या समीकरण बन के आया था, x minus one upon twelve का whole square is equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा, आप इसको हल कर लीजिएगा, वन अपान सिक्स हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा यहाँ पे one upon one four वन फोर फोर हो जाएगा। बारह का वर्ग कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, ठीक है ना। फिर उसका तिर्यक गुणा किया हम लोगों ने, उसको हल कर लिया, कितना हो जाएगा यहाँ पे पच्चीस बटे एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब क्या करेंगे हम लोग, इसका वर्गमूल ले लेंगे। वर्गमूल ले लेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस का one upon twelve is equal to plus minus का अंडर रूट पच्चीस बटे कितना हो जाएगा यहाँ पे एक सौ चौवालीस। अब पच्चीस से हम लोग क्या करेंगे, वर्गमूल कर लेंगे तो पाँच बाहर निकल के आएगा, यहाँ से कितना होगा बारह निकल के आएगा। अब क्या करेंगे, एक बार धन चिन्ह लेंगे और एक बार ऋण चिन्ह लेंगे तो वहाँ से एक्स के दो मान निकल के आएंगे। एक कितना आएगा, एक बटे दो आएगा और दूसरा मान भी कितना आएगा हमारे पास, माइनस का एक बटे तीन आ जाएगा। तो ये हमारा कौन सा विधि था, वर्ग बना के, ठीक है ना। अब सूत्र द्वारा द्विघात समीकरण को हल कैसे करते हैं, सूत्र द्वारा मतलब क्या, श्रीधराचार्य विधि। श्रीधराचार्य विधि आप आ, कक्षा नौ या दस में आपने पढ़ा होगा। श्रीधराचार्य विधि क्या होती है, आपको अगर नहीं आता तो हम बता ही देते हैं आपको। वो होता है एक्स बराबर, यानी कि आपका जो रूट होता है एक्स बराबर माइनस का b plus minus under root b square minus का four a c divide by two a होता है। अब यहाँ पर ए क्या होता है, सी क्या होता है, बी क्या होता है, उसको भी अभी हम बताने वाले हैं। तो मान लीजिए हमारे पास एक क्या दो घात का समीकरण लिखा हुआ है, x square plus e x plus का c is equal to zero लिखा हुआ है, जबकि ए कभी भी ज़ीरो नहीं होगा। तो अब क्या करेंगे हम लोग, फोर ए से हम लोगों ने क्या किया है, मल्टीप्लाई कर दिया। जैसे मल्टीप्लाई हम लोग कर देंगे यहाँ पे तो क्या मिल जाएगा यहाँ पे फोर ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर प्लस का four a b x plus का four a c is equal to हो जाएगा ज़ीरो। अब क्या किया हमने, कांस्टेंट वाले नंबर को वो क्या कर दिया, पक्षांतर कर दिया। अब क्या बनाएंगे, इसका पूर्ण वर्ग बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देख लीजिए बी स्क्वायर से हम लोगों ने क्या किया है, जोड़ भी दिया एक तरफ, या फिर कह सकते हैं दोनों तरफ हम क्या करते हैं, बी स्क्वायर जोड़ने पर बी स्क्वायर अगर जोड़ देंगे हम लोग तो यहाँ पर देखिए क्या बन जाएगा, आपके पास एक फार्मूला बन जाएगा। जैसे फार्मूला बन के तैयार हुआ तो अब क्या करना है हम लोगों को, यहाँ पे देखिए हो जाएगा आपके पास टू ए एक्स प्लस का बी का whole square is equal to b square minus का फोर ए सी हो जाएगा। अब दोनों तरफ हम लोग क्या करेंगे, वर्गमूल ले लेंगे। वर्गमूल लेने के बाद आपको ये मिल जाएगा। फिर अगला स्टेप हमारा क्या होगा, वर्गमूल लेने के बाद अब बी का पक्षांतर कर देंगे। बी का पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का बी आ जाएगा और यहाँ पे क्या था, प्लस माइनस था, ठीक। अब यहाँ पर देखेंगे अगर हमें एक्स का मान निकालना होगा तो क्या करना पड़ेगा, दो ए से भाग करना पड़ेगा, वो हो जाएगा हमारे पास एक्स बराबर माइनस का बी प्लस माइनस का under root b square minus का four a c divide by two a. यानी कि अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे एक्स के दो मान है, एक धनात्मक दूसरा ऋणात्मक, यानी कि यहाँ पर एक्स के दो रूट हैं, है ना, एक रूट ए एक रूट ए है, ठीक है ना। अच्छा, अगर हम लोग पहले वाले को मान लें कि अल्फ़ा, दूसरे वाले को क्या मान लें हम लोग, बीटा, ठीक है ना। तो यहाँ पे अल्फ़ा प्लस बीटा बराबर क्या हो जाएगा और अल्फ़ा इंटू बीटा बराबर क्या हो जाएगा। तो मूलों का योगफल निकालेंगे अगर हम लोग तो अल्फ़ा प्लस बीटा वो क्या आएगा, यहीं से निकाल के देख लेते हैं।
तो alpha plus beta is equal to क्या हो जाएगा, देखिए जोड़ेंगे तो क्या होगा, ए वाला पार्ट इस वाले पार्ट से क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का टू बी डिवाइड बाई हो जाएगा हमारे पास टू ए हो जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा, माइनस का बी बाई ए आ जाएगा। और अगर अल्फ़ा इंटू बीटा निकालेंगे हम लोग तो क्या हो जाएगा हमारे पास, माइनस का सी बाई ए प्लस का सी बाई ए, इसको हल करना पड़ेगा तो आ ही जाएगा आपका। ठीक, अगर हम लोग देखें अब इसको हमें हल करना था, ठीक, अगर हम लोग मान लें यहाँ पे जो एक्स के दोनों मान आए हुए थे, एक को अल्फ़ा दूसरे को हम लोग बीटा मान लें, तो हम लोग इनको हल कर सकते हैं कैसे, अल्फ़ा प्लस बीटा का मान भी निकाल सकते हैं, अल्फ़ा इंटू बीटा का भी मान निकाल सकते हैं, लेकिन अभी हम लोग वहाँ पे नहीं जाते। हम लोग देखते हैं कि अगर b square minus four A C का जो मान होगा वो ज़ीरो से बड़ा होगा तो हमारे पास जो मूल होगा वो क्या होगा, वास्तविक होंगे, ठीक है ना, अथवा मूल अवास्तविक भी हो सकते हैं। और अगर हमारा जो मान होगा b square minus four A C से फोर ए सी ज़ीरो से छोटा होगा तो मूल हमारे क्या होंगे, वास्तविक नहीं हो सकते हैं। अगर वो क्या होंगे, ज़ीरो के बराबर हो जाएंगे तो हमारा वो क्या हो जाएगा, समीकरण विविध कर कहलाने लगेगा। आइए सवाल को देखते हैं, फिर आपको ज़्यादा क्लियरिटी आएगी। यहाँ पे लिखा हुआ क्या, सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स माइनस का फाइव इक्वल टू ज़ीरो का हल सूत्र की सहायता से कीजिए। अब क्या करना है हम लोगों को, वही A x square plus B x plus का C is equal to zero से हम लोग क्या करेंगे, इसकी तुलना कर देंगे और यहाँ से ए बी सी का मान निकाल के सूत्र में उठा के रख देंगे, जो श्रीधराचार्य जी का सूत्र था। जैसे हम लोगों ने वहाँ पे रखा, अब क्या करेंगे हम लोग उसको हल करेंगे। हल करने के बाद आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पे, x is equal to seven x seven plus minus का अंडर रूट उनचास धन एक सौ बीस डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अब उनचास एक सौ बीस को जोड़ा हम लोगों ने, एक सौ उनहत्तर मिल गया, उसका वर्गमूल निकाला तेरह मिल गया। अब एक बार धन लेंगे एक बार ऋण लेंगे तो यहाँ से एक्स के दो मान आएंगे, एक हो जाएगा पाँच बटे तीन, दूसरा हो जाएगा माइनस का एक बटे दो। यही दोनों हमारे क्या होंगे, मूल होंगे। ठीक, तो हमने अभी ऊपर देख ही लिया है कि हमारे पास दो मूल मिले हुए हैं, एक क्या था धनात्मक, दूसरा क्या था ऋणात्मक। ठीक, तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है इसके लक्षण, लक्षण क्या होंगे। तो अब कह सकते हैं हम लोग यहाँ पे देखिए x is equal to minus का plus minus under B square minus का four A C divide by two A की प्रकृति उसके विविध कर पर डिपेंड करती है। ठीक, अब विविध कर पर डिपेंड करती है, इसका क्या अर्थ है, तो यहाँ पर देखिए कुछ कंडीशन लिखी हुई है। तो पहली दशा इन्होंने क्या दिया है कि यदि b square minus four A C सूत्र हमारे पास हो और अल्फ़ा का मान आ रहा हो माइनस का बी बाई टू ए और बीटा का भी मान क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, तो दोनों मूल क्या होंगे, वास्तविक होंगे और आपस में बराबर होंगे। दूसरी दशा क्या है यहाँ पे, अगर b square minus four A C का जो मान है ज़ीरो से बड़ा हो वास्तविक हो तो उसका मान क्या आएगा? वास्तविक आएगा, परंतु असमान होंगे। और अगर तीसरी दशा हमारे पास क्या लिखी हुई है, B square minus four A C का जो मान होगा ज़ीरो से छोटा होगा, तो मूल क्या होंगे पास? अधिक कल्पित होंगे, यानी कि इमेजिनरी आ जाएंगे। ठीक, उसके बाद चौथी दशा क्या थी, B square minus four A C बराबर पूर्ण वर्ग भी हो सकता है, तो दो घात समीकरण के मूल क्या होंगे? परिमेय होंगे। ठीक, तो पांचवी और आखिरी दशा हमारे पास क्या थी, यदि बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी हमारे पास क्या हो, बराबर अपूर्ण वर्ग हो, तो समीकरण के मूल क्या होंगे? अपरिमेय होंगे। तो ये सारी कंडीशन उन्होंने दे रखी है। ठीक, अगर हम लोग को समीकरण बनाना हो और मूल दिए गए हों तो फिर हम लोग समीकरण कैसे बनाएंगे। ठीक, तो यहाँ पे लिखा हुआ समीकरण ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी इज इक्वल ज़ीरो को ए से हम लोग सबसे पहले भाग करेंगे। भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं आप, एक्स स्क्वायर इज प्लस का b by A x plus का c by A is equal to zero होता है। ठीक, हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर माइनस प्लस को लिख सकते हैं क्या, माइनस इंटू माइनस लिख सकते हैं ना, या फिर यहाँ पे हमने माइनस को कॉमन कर लिया तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस का b by A x plus का सी बाई ए हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास एक नया समीकरण बन जाएगा, वो क्या था, एक्स स्क्वायर माइनस का मूलों का योगफल इंटू एक्स प्लस का मूलों का गुणनफल इज इक्वल टू ज़ीरो. ठीक है ना, अब मूलों का जो योगफल है वो कितना है यहाँ पे, माइनस का बी बाई ए है, और जो गुणनफल है वो क्या आपका सी बाई ए है। ठीक, ये आपको याद हो जाना चाहिए। तो आइए, यदि द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात हों तो उपयुक्त विधि से हम लोगों को क्या करना है, इसको हल करना है। उदाहरण पाँच और माइनस का दो दिया है, यानी कि दो मूल हमें दिए गए हैं। ठीक, अब क्या करना है, मूलों का योगफल हम लोग क्या करेंगे, पाँच माइनस का दो कितना हो जाएगा हमारे पास, तीन हो जाएगा ना, तो तीन आ जाएगा यहाँ पे मूलों का योगफल हमारा। और गुणनफल कितना हो जाएगा, माइनस का दस आ जाएगा। आप मान उठा के क्या करेंगे, इसमें रख देंगे। जैसे मान उठा के आप यहाँ पे रखेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव माइनस का टू एक्स प्लस का फाइव इंटू माइनस का टू हो जाएगा, यानी कि आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का ten is equal to zero मिल जाएगा। आखिरी हम लोग यहाँ पे देखने जा रहे हैं अंडर रूट दो धन एक तथा माइनस का रूट दो धन एक। अब क्या करेंगे, पहले मूलों का योगफल निकालेंगे। जब योगफल निकाला तो दो मिल गया, गुणनफल निकाला हम लोगों ने तो कितना माइनस का एक मिल गया। अब वही मान उठा के हम लोग क्या करेंगे, समीकरण में रख देंगे और हमें हमारा समीकरण मिल जाएगा। वो समीकरण क्या होगा, एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का वन is equal to zero. तो आज के लेक्चर में इतना ही। आप हमारे साथ बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.